Hi everyone, welcome to another important analysis video. कल से फ्रेश फ्री स्टार्ट होने वाला है, तो गाइस यहाँ पे फ्रेश लेवल्स बनाएंगे, वीकली टाइम फ्रेम से 15 मिनट तक सारे लेवल्स बनाएंगे, एडजस्टमेंट करेंगे। बहुत से लोगों का ये डाउट होता है कि लेवल्स कैसे बनाएं, तो गाइस यहाँ पे ये वीडियो से लर्न भी कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे विदाउट टाइम वेस्ट किए गए यहाँ पे वीडियो को चालू करते हैं और गाइस यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम से निफ्टी का एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अभी आपको देखो सिंपल सी बात है, ये है गाइस यहाँ पे 18,887 वीक जो निफ्टी का गाइस यहाँ पे ऑल टाइम हाई है गाइस यहाँ पे, पहले तो वो मार्क कर लेना, क्योंकि अगर देखोगे तो गाइस अभी मार्क देखो अभी निफ्टी ने क्लोजिंग कहाँ दी गई यहाँ पे 18,226, मतलब यहाँ पे 50 से 60 पॉइंट दूर है ऑल टाइम हाई से। सिंपल सी बात है। अब मार्केट देखो ऑल टाइम हाई अगर यहाँ पे मन में आ जाए तो क्या होता है गाइस, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। नो डाउट यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर्स एक्टिव हो जाएंगे गाइस, यहाँ पे कोशिश करेंगे कि मार्केट को गाइस यहाँ पे यहाँ से डंप करे। सिंपल सी बात है। तो नो डाउट या वीकली टाइम पे ये रेट जो ग्रीन कैंडल बनी है, नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे रेड बन सकती है। अगर रेड बनी तो अच्छा फॉल आएगा, नहीं तो गाइस यहाँ से ब्रेकडाउन ब्रेकआउट देके ऊपर चला जाएगा। बट अपन है प्राइस एक्शन ट्रेडर, लेवल्स के साथ चलेंगे। और गाइस यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम से तो गाइस आपको एक रेजिस्टेंस तो मिल गया। चलो गाइस अभी डेली टाइम फ्रेम पे क्या गाइस यहाँ पे सिनेरियो बनता है अभी यहाँ पे देखेंगे सारा गाइस यहाँ पे जो गैप डाउन होने वाला है कल, गैप अप होना, सारा सिनेरियो डिस्कस करेंगे। तो गाइस आप रेडी रहना बस अपने लेवल्स के साथ, अपने ट्रेड प्लान के साथ। गाइस अपना अगर एनालिसिस आपको पसंद आता है तो प्लीज यहाँ पे एक फॉलो गाइस यहाँ पे जो भी शेयर कर सकते हो शेयर कर देना वीडियो को। जो भी गाइस यहाँ पे Beginners है गाइस यहाँ पे उनको अच्छा एक एनालिसिस मिलेगा, और लाइक कर देना वीडियो को, और नहीं तो सब्सक्राइब तो कर ही देंगे। सिंपल सी बात है। चलो गाइस यहाँ पे अभी निफ्टी का अगर वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आप एनालिसिस करोगे गाइस यहाँ पे अगर प्राइस एक्शन ट्रेडर हो तो गाइस अगर ये एक नया हाई बनाते हुए गाइस यहाँ पे अपसाइड जा रहा है, नया हाई बनाते हुए इसने गाइस एक रैली दे दी और ऑल टाइम हाई के आसपास जाके इसने क्लोजिंग दे दी। सिंपल सी बात है। ऑल टाइम हाई वाली लेवल्स आपके आंखों के सामने, यहाँ से मार्केट या तो रिजेक्शन लेके नीचे आएगा तो गाइस यहाँ पे रिजेक्शन नीचे आएगा तो नीचे आएगा, बट अपन प्राइस एक्शन ट्रेडर है, नीचे यहाँ पे ये ट्रेंड कब चेंज होगा, सिंपल सी बात है। जो प्रीवियस गाइस यहाँ पे स्विंग है जब ब्रेक होगा तब गाइस यहाँ पे इसका ट्रेंड चेंज होगा। तो प्रीवियस गाइस यहाँ पे स्विंग क्या है, ये है प्रीवियस स्विंग, यहाँ पे इसको मार्क कर लेंगे। तो दो लेवल्स मिल गई आपको डेली टाइम फ्रेम पे। चलो यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे चलते गए, यहाँ पे थोड़ा सा लेवल एडजस्टमेंट करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो लेवल एडजस्टमेंट क्या करना है गाइस, यहाँ पे यहाँ पे ये लो लेवल्स है, यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर सकते हो। चलो गाइस यहाँ पे यहाँ पे आपको इंटरमीडिएट एक लेवल मिली है 18,550, मतलब ये बहुत ज़्यादा गाइस यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा यहाँ पे आने वाले दिनों में। अब गाइस यहाँ पे आपको और एक लेवल्स मिल जाती है अपसाइड के लेवल्स में। आपको देखो यहाँ पे मार्केट ने क्या करा है, यहाँ पे मार्केट ने एक रेजिस्टेंस फेस करा है, रेजिस्टेंस दो बार रेजिस्टेंस फेस कर है। फ्राइडे के दिन यहाँ पे उस रेजिस्टेंस के आसपास देखो तीन घंटे टाइम बिताने के बाद ये है वन आवर के टाइम फ्रेम यहाँ पे, ठीक है, तीन आवर के तीन आवर उसने गाइस यहाँ पे टाइम बिताया और गाइस यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया। सिंपल सी बात है, ऐसा होता है ब्रेकआउट। तो गाइस यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे ये आपको एक लेवल मिल गई और एक लेवल आपको वन आवर के टाइम फ्रेम पे मिल जाती जो ये है गाइस यहाँ पे। सिंपल सी बात है।
मार्केट इसके नीचे आ जाएगा तो गाइस यहाँ पे नो डाउट यहाँ पे वीक हो जाएगा। अब चलते हैं गाइस यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और गाइस लेवल्स तो निकालना आज आ चुका होगा गाइस आपको, थोड़ा सा आपको गाइस यहाँ पे एडजस्टमेंट करना सीखना पड़ेगा लेवल्स के साथ गाइस यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे अगर आप 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते तो गाइज यहाँ पे मार्केट ने आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं दो अभी अपने पास लेवल्स है, दो लेवल्स के बीच कहीं ना कहीं अपने को यहाँ पे क्लोजिंग मिली है, ठीक है, दो लेवल्स के बीच में क्लोजिंग मिली है, नो डाउट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस करेगा, यहाँ पे ये सपोर्ट फेस करेगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे दो बार इसने ऑलरेडी इसने रेजिस्टेंस फेस कर चुका है मार्केट ने, तो कहीं ना कहीं अभी जो रेजिस्टेंस था सपोर्ट बन सकता है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे तो एक सीनियर आपको पता है। तो गाइज यहाँ पे अगर कल जाके फ्लैट ओपनिंग मिलती है, फ्लैट ओपनिंग मिलती है, पहले टिक में नीचे आता है तो गाइस खरीद मत लेना है। अगर यहाँ से अगर इस सपोर्ट लेता है इस लेवल से, या तो यहाँ पे देखो ये जो आप दोनों लेवल्स आपको मार्क करके देता हूँ सो that आप कहीं कहीं पे भी कल फंसो ना, क्योंकि मार्केट में देखो यहाँ से भी एक बाइंग जनरेट हुई है, आप देखो देख सकते हो यहाँ पे मार्केट में यहाँ पे भी बाइंग जनरेट हुई है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो बाइंग जनरेट हुई है यहाँ पे, यहाँ से मार्केट को गाइस बायर्स ने ऊपर लेके चले गए, कहीं ना कहीं मार्केट में यहाँ पे नए बायर्स आए तो यहाँ पे सेल उनके गाइस स्टॉप लॉसेस अड़े होंगे। सिंपल सी बात है, अगर मार्केट आता है इस लेवल पे या तो बुलिश कैंडल दिखती है, या तो इस लेवल पे आपको एक हैमर की तरह या तो बुलिश पैटर्न आपको दिखता है, तो नो डाउट आपको सी खरीदना है और आपका पहला टारगेट आपका गाइस यहाँ पे प्रीवियस डे की क्लोजिंग रहेगा। अगर मार्केट नीचे आते के गाइस यहाँ पे इस लेवल के ऊपर यहाँ पे आपको एक बुलिश साइन देता है तो आपका सिंपल ट्रेड प्लान यही रहेगा। अगर फ्लैट ओपन होने के बाद अगर अपसाइड जाता है तो अपसाइड के लिए अपन ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, क्योंकि अपसाइड जाता है तो गाइस हाई भी आपका एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है। अगर अपसाइड जाता है तो जाने देना है। अगर यहाँ से आपको एक बीरिश कैंडल दिखती है, बीरिश कैंडल दिखती है तो आपको एक पुट खरीदना है। आपका पहला टारगेट आपका जो प्रीवियस डे की क्लोजिंग रहेगी वही रहने वाला है। सिंपल सा एनालिसिस रहेगा गाइस यहाँ पे, या तो यहाँ पे आपको पहला टारगेट यहाँ पे थोड़ा पुल बैक देख के गाइस यहाँ पे यम पैटर्न के साथ भी गिर सकता है, या तो गाइस यहाँ पे पुल बैक देख के गाइस अगर यहाँ पे मार्केट टाइम पास करने लग जाए ना तो गाइस यहाँ पे यम पैटर्न मत समझना, यहाँ पे आपको मार्केट कभी भी ब्रेकआउट देखेगा यहाँ पे अच्छा खासा आपको एक अपसाइड मूवमेंट दे सकता है। ये रहेगा गाइस यहाँ पे निफ्टी के लिए सिंपल सा ट्रेड प्लान। डाउन साइड के लिए क्या करोगे करोगे गाइस यहाँ पे मैंने बता दिया, सिंपल सी बात है। अपसाइड के लिए क्या रहेगा, यम पैटर्न बना के या तो पुल बैक लेके सिंपल सी बात है यहाँ पे गिर सकता है, या तो अगर यहाँ पे टाइम पास करे इस हाई के पास तो नो डाउट यहाँ पे कहीं पे भी पड़ सकता है। जब रेंज बनाए उस रेंज को अपसाइड या तो डाउन साइड निकाले तब जाके आप ट्रेड लेना। देखो मैंने सब सिनेरियो आपको बता चुका हूँ। और गाइस यहाँ पे मार्केट कब वीक होगा कब फॉल होगा, इस लेवल के नीचे अगर फिफ्टी मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो नो डाउट आपको ये लेवल देखने को मिल सकती है गाइस यहाँ पे। सिंपल सी बात है, ये रहेगा सिंपल और गाइस यहाँ पे straight forward plan for tomorrow in the Nifty. ज्यादा कुछ गाइस यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लिकेटेड करो मत, सो that आपका गाइस स्टॉप लॉस है जो भी टारगेट है गाइस यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी और आपका एंट्री नहीं हो पाएगी। सिंपल सा गाइस यहाँ पे ये लेवल्स मार्क करो, ये ट्रेड प्लान लिख के रखो और कल ट्रेड ट्रेड करो। चलो गाइस यहाँ पे banknifty की तरफ चलते गए। यहाँ पे Banknifty में गाइस यहाँ पे खूबसूरत ट्रेड प्लान बन सकता है गाइस यहाँ पे, क्योंकि आप देख पा रहे हो गाइस यहाँ पे अभी देखो, देख क्या पा रहे हो गाइस यहाँ पे अभी देखो ये वीकली कैंडल्स आप देख पा रहे हो इतनी बड़े बड़े बनती है, बट आप देखोगे one two three four five six guys यहाँ पे वीक से मार्केट क्या कर रहा है गाइस यहाँ पे Banknifty कुछ भी नहीं कर रहा है। सिर्फ ये गुरुवार को ये जो फॉल आया था वीक बना के फ्राइडे को गाइस यहाँ पे ऊपर भी चला गया, बट आप देखोगे गाइस यहाँ पे प्राइस एक्शन ट्रेडर की तरह सोचोगे तो इसने गाइस यहाँ पे कुछ मूवमेंट ही नहीं दिए। इसी लेवल्स के बीच में गाइस यहाँ पे कहीं ना कहीं ये गाइस यहाँ पे मार्केट क्लोजिंग और ओपनिंग दे रहा है। नो डाउट यहाँ पे मैं जो एनालिसिस दे रहा हूँ गाइस यहाँ पे आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं अगर नीचे गाइस क्लोजिंग आती है, अगर अपसाइड अगर देखो अपसाइड अगर क्लोजिंग आती है ना यहाँ पे इस जोन के बाहर, तो नो डाउट आपको एक अच्छा एक नया हाई और गाइस यहाँ पे एक बुलिश रैली देखने को मिल सकती है। सिंपल सी बात है। बट डाउन साइड अगर यहाँ पे इस लेवल के नीचे अगर क्लोजिंग आती है तो नो डाउट यहाँ पे मार्केट वीक हो जाएगा और गाइस यहाँ पे बुलिशनेस के लिए भी आ सकता है। बट वीकली टाइम फ्रेम से तो आपको यही समझ आ रहा है कि मार्केट अभी कंसोलिडेशन में ही है। सिंपल सी बात है, जो थर्सडे को आया था, जो फ्राइडे के दिन में फॉल आया था, वो फॉल को देखने समझ ये मत समझ जाना कि मार्केट अभी गाइस यहाँ पे बुलिश मूवमेंट है, या तो फ्राइडे के दिन में जो बुलिशनेस आई है वहां से मत समझ जाना कि मार्केट बुलिश है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे भी देख सकते हो वीकली टाइम फ्रेम पे आपको पूरा कंसोलिडेशन में दिख रहा है मार्केट। अब ये तो समझ आ गया कि पूरा कंसोलिडेशन में ऐसा है गाइस यहाँ पे Banknifty वन डे के टाइम फ्रेम पे चलेंगे तो गाइस यहाँ पे अभी आपको गाइस यहाँ पे पूरा समझ आता है कि मार्केट यहाँ पे कौन से रेंज में गाइस यहाँ पे अभी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप दो लेवल्स आप मार्क कर सकते हो गाइस यहाँ पे हाई लेवल्स मार्क कर सकते हो, यहाँ पे ये लेवल्स और गाइस यहाँ पे ये जो लेवल्स है अब यहाँ पे लेवल्स ये मार्क कर लेना। अब देखो मार्केट ने मार्केट में ये सेलर्स तो आए थे, ये कि देखो ये ये जो एक्सपायरी के दिन सेलर्स आए थे। अब देखो ये जो लो गाइस इसका अगर दूसरे ही दिन ये जो फ्राइडे के दिन ये लो ब्रेक होता ना तो नो डाउट एक बड़ी कैंडल देखने को मिलती है गाइस यहाँ पे ये सेलर्स जो है यहाँ पे हावी हो जाते और गाइस यहाँ पे मार्केट को गिरा देते। बट गाइस यहाँ पे फ्राइडे के दिन गाइस यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ और गाइस यहाँ पे मार्केट में गाइस यहाँ पे आपको एक ग्रीन देखने को मिला, गाइस यहाँ पे बुलिशनेस देखने को मिली। अब मार्केट उसी रेंज में आ चुका है गाइस यहाँ पे इसी रेंज में आ चुका है। इस रेंज में देखो चार पांच वीक से गाइस यहाँ पे टाइम बिता रहा है, नो डाउट। बट अपन गाइस यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडर तो गाइस आप लोग को सारे, सारे लेवल्स निकाल के दूंगा। चलो वन वन आवर के टाइम फ्रेम पे चलते हैं और गाइस यहाँ पे इंट्राडे के लिए ट्रेड प्लान करते हैं। मैं देखो पोजिशनल में बता रहा हूँ सो that आप लोग आने वाले दिनों में क्या कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे ये जो स्ट्रांग सपोर्ट था मार्केट ने तोड़ा, स्ट्रांग सपोर्ट था, यहाँ पे देखो स्ट्रांग सपोर्ट था, तोड़ा तो अच्छा खासा यहाँ पे फॉल देखने को मिला। अभी उस सपोर्ट को गाइस यहाँ पे देखो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस की तरफ काम कर रहा है, तो आपको एक लेवल देखने को मिल जाती है। मतलब गाइस यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड एक आप अल्टीमेट आपको एक गाइस यहाँ पे लेवल मिल जाती है। फोर्टी फोर के थाउजेंड के पास अभी मार्केट क्या कर रहा था, होल्ड कर रहा था, टाइम पास करके गाइस यहाँ पे उसने गाइस यहाँ पे ब्रेक करा तो गाइस अच्छा फॉल देखने को मिला। अब वो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, इसने गाइस यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड के नीचे ही क्लोजिंग दी है। नो डाउट अगर गाइस यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं अगर यहाँ पे क्लोजिंग फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर देता है कल, तो कल गाइस यहाँ पे बुलिश माना जाएगा, नहीं तो गाइस अगर यहाँ पे बुलिश रहेगा मार्केट, यहाँ पे इस लेवल के बीच में, ये दो लेवल के बीच में गाइस यहाँ पे टाइम पास करते हुए दिखेगा। यहाँ पे आपको ये दो लेवल्स देखने को मिलेगी। अपसाइड के लिए गाइस यहाँ पे और एक देखने को लेवल्स देखने को मिल सकती है गाइस आपको यहाँ पे।
ये जो टाइम पास एरिया है गाइस यहाँ पे, ये है, ये गाइस यहाँ पे ये लेवल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड गाइस यहाँ पे वन एटी वन ये लेवल देखने को मिलती है, बट आप लोग को थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके थोड़ा सा दो सौ तक लेके आना है गाइस यहाँ पे। ये ज़बरदस्त लेवल है गाइस यहाँ पे अपसाइड के लिए। चलो अभी फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे गाइस यहाँ पे अपन ट्रेड प्लान करेंगे। आपको लेवल्स तो मिल गई, आपको लेवल्स तो मिल गई, सारा ट्रेड प्लान गाइस आपको समझ आना चाहिए गाइस यहाँ पे, सो दैट आपको गाइस यहाँ पे कल गाइस जाके कहीं आप गलती ना करो। सब कुछ समझा रहा हूँ, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाती है, बट गाइज आपको संडे का एनालिसिस पूरा गाइज यहाँ पे वीकली के लिए लेवल्स होते हैं, तो गाइज ये सारा चीज़ें समझ जाना चाहिए। चलो अभी मार्केट की यहाँ पे क्लोजिंग मिली है, यहाँ पे अगर फ्लैट ओपन होता है, अगर फ्लैट ओपन होता है, अगर हाई निकालता है, यहाँ पे देखो हाई निकालता है तो आपका पहला टारगेट यही रहने वाला है। हाई निकालता है आपका पहला टारगेट यही रहने वाला है। कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करेगा forty four thousand two hundred का यहाँ पे लेवल। अगर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करके कहीं ना कहीं मार्केट गिरना, यहाँ पे आपको बुलिश ने बुलिश कैंडल दिखाता है तो नो डाउट आपका गाइस यहाँ पे पहला टारगेट यहाँ पे आपका गाइस यहाँ पे ये रहने वाला है। अगर पुल बैक लेके अगर यहाँ पे तोड़ना चाहता है या तो टाइम पास करके तोड़ना चाहता है तो नो डाउट तोड़ेगा तो गाइस आप लोग को गाइस यहाँ पे सी की तरफ जाना है और गाइस डायरेक्ट डायरेक्ट आपका टारगेट रहने वाला है यहाँ पे forty four thousand four hundred eighty six आपका डायरेक्ट डायरेक्ट टारगेट रहने वाला है और सी के साइड गाइस यहाँ पे अगर यहाँ पे ये पुल बैक लेके या तो गाइस टाइम पास करके जोन निकाल के गाइस यहाँ पे आपको अपसाइड अपसाइड का यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे forty four thousand two hundred के आ, पास आपको ब्रेकआउट मिलता है तो ये रहने वाला है सी साइड अपना प्लान, सिंपल सा ट्रेड प्लान का यहाँ पे। अगर अपसाइड भी गई यहाँ पे ओपन हो वही गाइस सिंपल सी बात है, अगर मार्केट नीचे आता है सपोर्ट लेता है तो आप वो गाइस यहाँ पे छोटा सा रिस्क लेके गाइस अपसाइड के लिए जा सकते हो। अगर नहीं रुकता मार्केट तो जा, जाने देना है गाइस यहाँ पे पुट की तरफ अपने को बिल्कुल देखना नहीं है कल के दिन, क्योंकि मार्केट में यहाँ पे देखो इस यहाँ पे इस एरिया में कहीं ना कहीं बायर्स एक्टिव है, कहीं ना कहीं यहाँ पे लोगों के गाइस यहाँ पे स्टॉप लॉसेस का हो गए, या तो forty four thousand seven hundred या तो गाइस यहाँ पे जो अपनी लेवल निकली है गाइस यहाँ पे यहाँ पे ही लोगों के स्टॉप लॉस होंगे। तो गाइस यहाँ पे बुलिशनेस के लिए इसी लेवल के नीचे जाना, इसी लेवल के नीचे अगर 50 मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो नो डाउट मार्केट में बुलिश सेलर्स एक्टिव हो जाएंगे और मार्केट में गाइस यहाँ पे ये आपकी पहली लेवल हो जाएगी। और गाइस यहाँ पे जो अगर मार्केट निकलता है तो आपको गाइस यहाँ पे Telegram पे फ्रेश लेवल्स मिल जाएंगे, उसको कोई दिक्कत कोई आनी नहीं चाहिए। अगर मार्केट नीचे आता है तो मैं आपको लेवल दे दूंगा, बट ये लेवल आपको गाइस यहाँ पर नीचे आती है तो ये लेवल निकाल ले लेना गाइस यहाँ पे forty three thousand four hundred guys यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है मार्केट का गाइस यहाँ पे जो फ्राइडे की सेलिंग यहाँ तक आई थी यहाँ तक आपका मिल सकता है टारगेट। दूसरा गाइस यहाँ पे सीनारियो क्या हो सकता है, गैप डाउन। गैप डाउन का सिनेरियो गाइस यहाँ पे होता है तो गाइस नो डाउट अपन पुट के तरफ और सी के तरफ अपन ट्रेड प्लान नहीं करेंगे जब तक यहाँ पे अगर अपसाइड जाता है इसके लेवल के ऊपर यहाँ पे क्लोजिंग नहीं देता है। क्लोजिंग दे दिया गाइस यहाँ पे इस लेवल के ऊपर तो गाइस नो डाउट यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड का गाइस यहाँ पे एक थोड़ा सा हॉल्ट देखने को मिलेगा। अगर ये डायरेक्ट ही फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो नो डाउट यहाँ पे ये जोन है गाइस यहाँ पे ये जोन आप मार्क कर लेना। ये जोन देखो गाइस यहाँ पे इस जोन में मार्केट कहीं ना कहीं कॉन्सोलेट करके दिखाता है। अगर इस जोन के ऊपर क्लोजिंग मिलती है उसके बाद उस क्लोजिंग कैंडल को अगर यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो ये आपका पहला टारगेट यही रहेगा गाइस यहाँ पे, सिंपल सी बात है। और गाइस इसका बात तो गाइस यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ये गाइस यहाँ पे ये ट्रेड प्लान तो समझा दिया है, ठीक है। अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद सीधा नीचे आ रहा है तो आने देना है। यहाँ पे गाइस यहाँ पे ये लेवल पे थोड़ा सा या तो मार्केट यहाँ पे आके टाइम पास करे या तो पुल बैक लेके गए यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश करे, तो नो डाउट आपका ये आपका टारगेट रहेगा। सिंपल सा ट्रेड प्लान रहेगा। देखो अपन ने जैसे सोचा अगर मार्केट वैसे बिहेव करे तो गाइज अपना गाइज यहाँ पे ट्रेड प्लान सक्सेसफुल हो जाएगा। और गाइज यहाँ पे यही एनालिसिस होता है, आपने जैसे मार्केट प्राइस एक्शन के हिसाब से सोचा है अगर वैसे मार्केट बिहेव करता है तो आने वाले दिनों में आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा कि नहीं मैंने एनालिसिस करा ऐसे मार्केट चलता है तो मैं आगे वाले दिनों के भी ऐसे ही एनालिसिस फॉलो करूंगा और मुझे ऐसे ही प्रॉफिट होगा। ये होता है साइकोलॉजी। सिंपल सी बात है, अगर आपने आप टेक्निकल ट्रेडर हो, आप एक एनालिसिस करते हो, आपके एनालिसिस के हिसाब से मार्केट अगर बिहेव करता है तो नो डाउट आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा कि मैं गाइस यहाँ पे कहीं ना कहीं ट्रेडिंग अच्छे से कर रहा हूँ। सिंपल सी बात है। तो नो डाउट गाइस आप लोग के सामने लेवल्स है, आपको आप लोग के सामने ट्रेड प्लान है, ट्रेड प्लान मार्क कर लिए, लेवल मार्क कर लिए और गाइस कर गाइस यहाँ पे अच्छे से ट्रेडिंग करो। सिंपल सी बात है। और जो भी रनिंग मार्केट अपडेट रहेगा Telegram पे आ जाएगा। नए हो तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और गाइस यहाँ पे अच्छा एनालिसिस लगे तो गाइस एक छोटा सा लाइक छोड़ देना और कमेंट में बता सकते हो अगर कोई भी डाउट है, व्हाट्सएप की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, अगर कोई भी डाउट है गाइस लेवल्स में तो वो आप रीच आउट कर सकते हो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye, thank you so much.